नमस्कार दोस्तों, आज बात करते हैं CCA melting के बारे में। सभी जानते हैं कि ऑक्सिलरी का फ्यूज़ है, ये मेल्ट हो जाता है, ये अलग अलग अवस्थाओं में मेल्ट होता है। तो हमारे साथी ने एक मैं बोला कि CCA melting का वीडियो बनाइए, तो आज मैं CCA melting का वीडियो बना देता हूँ। <clears throat> दोस्तों और भी मैंने जो वीडियो बनाए हैं, चैनल पर जाकर आप प्लेलिस्ट में जाइए और प्लेलिस्ट में जाके आपको जो भी वीडियो देखना हो वो देख लीजिए और अपना ज्ञान बढ़ाइए। और एक ऑडियो भी की भी khabri app है, उसका भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डालूंगा, तो khabri app पे भी आप मुझे फॉलो कीजिए और अच्छे अच्छे ऑडियो सुनिए। तो आइए बात करते हैं CCA melting के बारे में। तो CCA जब फ्यूज़ मेल्ट होता है तो सभी ऑक्सिलिया बंद हो जाती है। तो कभी भी जब भी CCA मेल्ट होता है तो एक बार को फ्यूज़ को बदलना है। जैसे अभी सभी फ्यूज़ के बारे में हम बोलते ही हैं, कभी एक बार फ्यूज़ को बदल देवें, है ना, उसके बाद दोबारा फ्यूज़ मेल्ट होता है तो होबाक को ऑफ पर रख के बदली करें। कभी कभी क्या है कि छोटा सा माइनर होता है अर्थ फॉल्ट, तो उसके कारण ये जो CCA मेल्ट होता है तो इसके लिए हम उसके लिए एक बार उसको बदल देते हैं। <clears throat> अब फिर भी पिघलता है, होबाक को ऑफ पे भी रख दिया फिर भी पिघला, जैसे एक बार बदला, होबाक को ऑफ पे रखा फिर भी पिघला। तो अब आगे बढ़ेंगे, क्या करेंगे हम, बी एल सी पी, क्योंकि ऑक्सिलरी का B L C P D, C P D वैसे ओपन ही रहता है, फिर भी B L C P D और B L V M T open कर देंगे, ठीक है, क्योंकि इनको क्लोज करने से ही तो CCA मेल्ट होता है। तो B L C P open करेंगे, B L C P D open करेंगे और B L V M T भी ओपन करेंगे और फ्यूज को बदल देंगे। उसके बाद में पहले बी एल सी पी को क्लोज करेंगे, फिर B L V M T को क्लोज करेंगे, यानी कि इनको क्लोज करके खराबी वाले सर्किट का पता लगाएंगे और जिसको क्लोज करने से खराबी मिलती है, B L C P, B L C P D या बी एल एम टी, उस जिसको क्लोज करने से खराबी मिलती है उस खराबी को दूर करेंगे और गाड़ी को चलाएंगे, यानी कि उसके अनुसार हम trouble shooting करेंगे। वो हम आगे बता रहे हैं कैसे trouble shooting करेंगे। तो पहला आता है जैसे B L C P close करने पर CCA मेल्ट, ठीक है। तो ये B L C P close करने से काम क्या होता है हमको मालूम है। कंट्रोल सर्किट में, ये कंट्रोल सर्किट का फ्यूज है, तो कंट्रोल सर्किट में जैसे ही बी एल सी पी को क्लोज करते हैं तो सप्लाई कहाँ जाती है, सी एक सौ एक, एक सौ दो, एक सौ तीन और वीड वाल को सप्लाई जाती है। तो इनको चेक करेंगे, यानी कि इसकी कॉइल को, टर्मिनल को चेक करेंगे, कोई खराबी तो नहीं है, कोई जला फला तो नहीं है, काला तो नहीं पड़ गया है। अगर किसी कॉन्टेक्टर में एक सौ एक, एक सौ दो, एक सौ तीन और वीड वाल, अगर इनमें कोई खराबी है तो संबंधित हम एम सी पी को आइसोलेट करेंगे। किसके द्वारा, एच सी पी के द्वारा आइसोलेट कर देंगे, वो क्लोज ही नहीं होगा, CCA मेल्ट ही नहीं होगा, सीधी सी बात है।
और हम ये सो, सोचते हैं कि यार नहीं नहीं कंप्रेसर को चलाना है, तो फिर उसका कॉइल का टर्मिनल निकाल देंगे और कॉन्टेक्टर को वेज कर देंगे। अगर वीड वाल में कोई खराबी है तो हम बी एल सी पी को क्लोज ही नहीं करेंगे और बी एल सी पी डी के द्वारा ही काम करेंगे, तो वीड वाल सर्किट में आएगा ही नहीं और अपनी गाड़ी चलती रहेगी। अब देखा यार इन सबको चेक किया, एक सौ एक को भी चेक किया, एक सौ दो को चेक किया, एक सौ तीन को, वीड वाल में कहीं खराबी तो दिखती नहीं यार, कोई काला वाला, कोई कॉइल जल गई, ऐसा कुछ दिखता ही नहीं है। और फ्यू फ्यूज को बदली कर देंगे। अब फिर से पिघलता है तो फिर होबा को ऑफ पे रख देंगे और फ्यूज बदली करेंगे। यदि फ्यूज फिर से पिघलता है तो बी एल सी पी और बी एल सी पी को क्लोज ही नहीं करेंगे, बी एल सी पी बी एल सी पी दोनों को क्लोज नहीं करेंगे, क्योंकि खराबी कोई दिखती नहीं है और उनको क्लोज करते ही सीसीए मेल्ट हो जाता है। क्लोज नहीं करेंगे और क्या करेंगे, कंप्रेसर के दो कॉन्टेक्टर को वेज कर देंगे। और अब कॉन्टेक्टर को वेज कर दिया है तो लगातार कंप्रेसर चलेगा तो प्रेशर कहाँ जाएगा, फिर सेफ्टी वाल्व ब्लो होता रहेगा ना। इसलिए हम क्या करेंगे, आर एस का टैंक होता है ना, उसके नीचे एक ड्रेन कॉक होता है, वहां से लीकेज पैदा कर देंगे। तो क्या थोड़ा लीकेज होता रहेगा और टी एल सी को सूचित कर देंगे, जहां तक वो गाड़ी को अलाउ करते हैं वहां तक ले जाएंगे। इस प्रकार हमारा फेलियर बच जाएगा। ठीक है, तो ये था बी एल सी पी क्लोज करने पर सीसीए मेल्ट होता है। तो इस प्रकार का trouble shooting हमको करना है। क्या करना है, खराबी चेक करना है, दूर करने की कोशिश करना है। खराबी कोई नहीं मिलती है फिर भी B L C P B L C P D close करने से होता है तो हम इसको दो कॉन्टेक्टर को वेज कर देंगे, B L C P B L C P D को क्लोज ही नहीं करेंगे और लीकेज पैदा कर देंगे। अब बात करते हैं बी, जैसे बी एल सी पी को क्लोज किया, B L C P close, C C A melt नहीं हुआ, तो हम आगे बढ़ेंगे और बी एल वी एम टी को क्लोज करेंगे। बी एल वी एम टी को क्लोज करेंगे। <clears throat> Close करने पर सीसीए मेल्ट हो गया, मालूम पड़ेगा अरे यार B L V M T close किया, सीसीए तो मेल्ट हो गया। तो यहाँ भी वही बात, एक बार फ्यूज को बदल देंगे, फिर से पिघलता है तो होबा को ऑफ पे रख के बदलेंगे, फिर भी पिघलता है तो एक सौ पाँच, एक सौ छह, एक सौ सात के कॉइल टर्मिनल, कॉइल वगैरह सब चेक करेंगे। यहाँ पे यदि कोई खराबी है तो खराबी वाली कॉइल का टर्मिनल, कॉइल का टर्मिनल है क्योंकि कॉइल में सप्लाई जाती है बैटरी की सीसीए के द्वारा। यदि कोई खराबी है कॉइल में किसी, उसका कॉइल का टर्मिनल को डिस्कनेक्ट कर देंगे और कॉन्टेक्टर को वेज कर देंगे। वेज करने पर जो सावधानी है वो बात की बात है, सावधानी तो रखना ही है। अब यहां देखा मैंने सी एक सौ पाँच, एक सौ छह, एक सौ सात तीनों को चेक किया, लेकिन कहीं कोई खराबी नहीं मिलती है। तो यहां कोई खराबी नहीं मिलती है और गाड़ी देखा यार ब्लॉक सेक्शन में और B L V M T close करने पर सीसीए मेल्ट हो रहा है, खराबी नहीं मिल रही है। तो हम क्या करेंगे, एयर ब्रेक की गाड़ी में, एयर ब्रेक की अब तो सब गाड़ियां वैसे भी, तो हम क्या करेंगे, कोई भी दो कॉन्टेक्टर को वेज कर दें, किसके, सीपी के।
सी पी के दो कॉन्टेक्टर वेज करेंगे और सी सी ए को नहीं बदलेंगे, नहीं बदलेंगे, ठीक है। क्यू वन वन एट को वेज करेंगे और चार सौ पचास एम्पियर से सेक्शन क्लियर कर देंगे। यहाँ एक एक बात को समझेंगे। यहाँ सी पी के कॉन्टेक्टर क्यों वेज करने हैं? क्योंकि बी एल एम टी को क्लोज करने से सी सी ए मेल्ट हो रहा, खराबी खराबी नहीं मिल रही है, इसलिए हम बी एल एम टी को भी क्लोज नहीं करेंगे और सी सी ए को भी नहीं बदलेंगे, मेल्ट मेल्ट ही रहने देंगे और सी पी के दो कॉन्टेक्टर को वेज कर देंगे, क्योंकि कंप्रेसर चलाना जरूरी होता है। कंप्रेसर नहीं चलाएंगे तो गाड़ी कैसे आगे बढ़ेगी, इसलिए सी पी के दो कॉन्टेक्टर वेज करना है। और क्यू वन एट को वेज क्यों करना है? नहीं तो छठी नॉच पर डीजे ट्रिप हो जाएगा। हमने देखा है क्यू वन एट की ब्रांच पर जो है जी are zero से पाँच का कैम कॉन्टैक्ट और उसके बाजू में एक सौ पाँच, एक सौ छः, एक सौ सात के कॉन्टेक्टर के इंटरलॉक लगे हुए हैं। तो छठी नॉच पर डीजे ट्रिप नहीं हो जाए इसके लिए हम क्या करेंगे, क्यू वन एट को वेज कर देंगे। चार सौ पचास एम्पियर से सेक्शन क्लियर क्यों करेंगे? क्योंकि सी सी ए को हमने नहीं बदला है और नहीं बदला है इसलिए क्या है कि ब्लोअर भी नहीं चलेंगे, है ना, और ब्लोअर नहीं चलेंगे तो हम traction motor ठंडी नहीं होगी, ट्रांसफार्मर का तेल ठंडा नहीं होगा, इसलिए सिर्फ चार सौ पचास एम्पियर से सेक्शन क्लियर करेंगे। ठीक है, अब हम क्या करेंगे, सेक्शन क्लियर कर लिया, सेक्शन क्लियर के बाजू वाली लाइन पे कहीं खड़े हो गए और वहां पे क्या करेंगे, सी सी ए को बदलेंगे, बी एल एम टी को ओपन कर देंगे, B L M T open, H V R H, H V M T one, H V M T two को जीरो पर रखेंगे और सी सी ए को बदलेंगे और उसके बाद बी एल एम टी को क्लोज करेंगे। वह दो बात रहेगी। अब हमने तीनों स्विच को जीरो पर रख दिया है बी एल एम टी से चलने वाले, और सी सी ए को बदल दिया। अब सी सी ए कायम रहता है तो H V R H, H V M T one और H V M T two को एक एक को नॉर्मल करेंगे और जिसको नॉर्मल करने से सी सी ए मेल्ट होता है उसकी कॉइल के टर्मिनल निकाल देंगे और उस कॉन्टेक्टर को वेज कर देंगे। ठीक है, अब दूसरी बात आती है सी सी ए कायम नहीं रहता है, यानी कि हमने H V R H, H V M T one, H V M T two को तीनों को जीरो पे रखा हुआ है और B L M T close करते हैं तो भी, यानी कि वायरिंग में कहीं ना कहीं कोई प्रॉब्लम है, तो फिर हम खराबी को दूर नहीं कर सकते, डायरेक्ट सहायता मांगेंगे। तो इस प्रकार सी सी ए melting में trouble shooting करेंगे। अब यहाँ पे अगर ऐसा यूनिट वाला loco है, ऐसा यूनिट वाले loco में B L M T close करने पर सी सी ए मेल्ट होता है तो बी एल एम टी को ओपन करेंगे, सी सी ए फ्यूज को बदल देंगे, क्यू वन एट को वेज करेंगे और B L C P close करके चार सौ पचास एम्पियर से सेक्शन क्लियर करेंगे। यानी कि यहाँ भी सिर्फ सेक्शन क्लियर करना है और ब्लोअर यहाँ पे ऐसा यूनिट वाले में क्या है, पहली नॉच पे अपने आप ब्लोअर नहीं चलते हैं, ठीक है। तो क्या करेंगे हम, सीसीए फ्यूज़ को बदल देंगे, बी एल एम टी को ओपन ही रखेंगे और क्यू वन को वेज, वही कारण जो बताया मैंने, और चार सौ पचास एम्पियर सेक्शन क्लियर, वही कारण जो बताया, ब्लोअर नहीं चलेंगे, तेल भी ठंडा नहीं होगा, टी एम भी ठंडी नहीं होगी। तो इस प्रकार मैं आशा करता हूं कि CCA melting का जो है आपको क्लियर हो गया होगा। अगर वीडियो पसंद आया हो तो कमेंट करके ज़रूर बताएं ताकि मैं इस प्रकार के वीडियो और भी बनाता रहूं। धन्यवाद।